पिछले 24 में उडिशा के उपर रेनफोल का डिस्ट्रिपूशन स्कैट्र रहा है उच्पूश जगह पर बारिश होई है हलकी से मद्यम बारिश एक जगह पर हैवी रेनफोल भी हुई है इसमें कंदमाल में खजुरेग पाड़ा में 83.1 मिलिमीटर बर्शा दर्ज की गई है जो हाइस रहा ऊड़े औरिशा वे विनेशा का रहा 39.60 सेर्ष और कर तक का 38.50 सेर्ष तेंपरेटर दर्च किया गया है अज़ा दर्च के उपर कोई भी सिस्ट्रम नहीं है और आस पास के सिस्ट्रम को प्रवावकरिस से अभी क्लावडीस का ही है और अगले पांच दिते लाइक तो मॉडर ट्रेंग एक दो स्थान पर बने रहने की संभावना है बात करें दे वान और टू अज जानि एक और दो तारीक को लगवद पूरे उडिशा में रेंट्फोल डिस्टिपूशन रहने की संभावना है दे वन जानि कि आज कुछ जगा पर हैवी रेंफल एक जाने की संभावना है वहाँ पर येलो और वार्निंग भी दी गई जिसमें मियुर्बंच, इबालाशोर, बद्रग, जायदपूर, क्योंजा, द्योगर्ण, अन्गूल, रिधपति और रायगड़ा कौरपण मुलकान की डिस्टिक भी शामिल है इसे पर दो तारीक को भी क उसके साथ मियुर्बंच, क्योंजव, डेनकनाल, अन्गूल, सुंदरगड में इसे प्लेसित में थंडर्स्टॉर्बंच, लाइटनिंग उने के लिए येलो और वार्निंग दी गई है फूर्थ को भी उडिचा में जो हमारे नौर्थ उडिचा कुछ दिस्टिक और साफ सब्सक्राइब के उन्जव, सुंदरगड जास्टॉरा बार्गड और साथ में गजपती, रायगड़ा, कॉरफट और नवरंगपूर में इसे प्लेस में थंडर्स्टॉर्बंच लाइटनिंग के लिए येलो वार्निंग दी गई है तंडर्स्टॉर्बंच लाइटनिंग अगर बात करें मैक्सिमन डेंपरचर के तो मैक्सिमन डेंपरचर में ज्यादा बदलाव अगरे 4-5 दी तो ज्यादा नहीं देखा जा सकने संभावना उसके बात दीरे दीरे थोगा सा बढ़ने की संभावना है